Hello guys, welcome back to my YouTube channel TRAVEL GUIDE. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे Chardham Yatra और Hemkund Sahib की यात्रा के बारे में कुछ इम्पोर्टेंट अपडेट्स। इस साल की Chardham Yatra के लिए यात्रियों की भीड़ अभी भी कम नहीं हो रही है। इस साल की यात्रा को कुछ ही दिन हुए हैं, लेकिन अब तक दो लाख से ज़्यादा भाविकों ने Kedarnath और Badrinath धाम का दर्शन लिया है। भीड़ की वजह से अब Yamunotri, Gangotri, Kedarnath और Badrinath धाम के ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन तेरह जून तक फुल हो गए हैं। तेरह जून तक कोई भी स्लॉट या बुकिंग उपलब्ध नहीं है। वहीं दूसरी ओर Hemkund Sahib की यात्रा में भी इस साल हर रोज़ पाँच हज़ार लोगों का ही लिमिट रखा गया है। Hemkund Sahib की यात्रा बाईस मई से शुरू हो रही है, लेकिन Hemkund Sahib के ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन भी यात्रा शुरू होने से पहले ही नौ जून तक फुल हो गए हैं। यात्रियों की भीड़ देखकर प्रशासन ने Chardham Yatra के लिए हरिद्वार के दो ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन काउंटर बंद कर दिए हैं। इस साल Sonprayag में स्वास्थ्य विभाग की टीम हेल्थ चेकअप कर रही है। पचास के ऊपर के उम्र के यात्रियों का हेल्थ चेकअप करके ही यात्रियों को Kedarnath दर्शन के लिए भेजा जा रहा है। तो दोस्तों, आप अपनी यात्रा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने के बाद ही प्लान करें। अगर आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की डिटेल जानकारी चाहिए तो हमारा चारधाम और Hemkund Sahib का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन ये वीडियो ज़रूर देखें। इसकी लिंक मैंने वीडियो के अंत में दी है। तो दोस्तों, ये थे आज के कुछ महत्वपूर्ण अपडेट्स। ऐसे ही चारधाम और Hemkund Sahib की यात्रा के बारे में अपडेट्स जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।